फोमो ट्रेड्स क्यों नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मार्केट में Beginners इसके कारण बहुत बड़े बड़े लॉसेस लेते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि फोमो ट्रेड्स क्या होता है, इसका लॉन्ग फॉर्म जान लेंगे। मोस्ट ऑफ the beginners को ये पता नहीं होता, तो गाइस जान लो गाइस यहाँ पे फोमो का मतलब क्या होता है। गाइस यहाँ पे पहले ये वाला जान लो गाइस यहाँ पे, सो that guys आप लोग को देखो Beginners के मन में यह आता है कि गाइस यहाँ पे यूट्यूबर्स ये इस वर्ड यूज कर रहे हैं, फोमो का क्या मतलब होता है। सिंपल सी बात है, ये शॉर्ट फॉर्म है फियर ऑफ मिसिंग आउट। तो गाइस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सो that आप लोग गाइस यहाँ पे यहाँ पे फियर ऑफ मिसिंग आउट। तो फोमो का लॉन्ग फॉर्म तो आप लोग को पता चल गया है, फियर ऑफ मिसिंग आउट। तो कोई चीज छूटने का डर जो होता है मार्केट में बहुत बड़े बड़े लॉसेस करता है। तो सिंपल सी बात है, होप you guys यहाँ पे आप लोग गाइज यहाँ पे अगर नहीं पता था तो गाइज आप लोग को पता चल गया होगा। तो गाइज यहाँ पे डिस्कस करेंगे, लाइव एग्जांपल के साथ डिस्कस करेंगे आप कहाँ पे गलती कर सकते हो। और बिल्कुल भी ये यहाँ पे फोमो ट्रेड्स लेना ही नहीं है, पहले ही एक मिनट के वीडियो में बता रहा हूँ, फोमो ट्रेड्स लेना ही नहीं है। मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ कि कैसे कैसे आप लोग गलती करते हो और गाइज यहाँ पे हमने भी पास्ट में करे और उसको सुधार के ही गाइज यहाँ पे मार्केट में टिक सकते हो। तो नो डाउट यहाँ पे सक्सेस पाना है trading में तो ये सारे फैक्टर्स आप लोग को अवॉइड करना पड़ेगा। तो नो डाउट गाइज आप लोग को समझा रहा हूँ। अभी देखो मार्केट में लाइव एग्जांपल के साथ समझा रहा हूं, आप लोगों को पता है ये एक रेंज में मार्केट फंसा हुआ है, इस रेंज में मार्केट फंसा हुआ है। यहाँ पे अपसाइड के लिए गाइस आप लोग को डाउन साइड के लिए टारगेट है। आप लोग ने यहाँ पे मन में सोच लिया है कि इस रेंज के बाहर अगर मार्केट गाइस आप लोग को यहाँ पे ब्रेकआउट मिलता है तो मेरा यहाँ पे टारगेट रहेगा ये, अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो मेरा टारगेट रहेगा ये। तो आप लोग किस चीज के लिए वेट कर रहे हो, सिंपल सी बात है, यहाँ पे मुझे ब्रेकडाउन पे एक गाइस यहाँ पे रेड कैंडल मिल जाए या तो ये ब्रेकआउट पे मुझे एक ग्रीन कैंडल बन जाए। सो that guys आप लोग को समझ गए। ऐसे गाइस यहाँ पे यहाँ पे मिल जाए तो आप लोग का एसएल यहाँ पे रहेगा, आप लोग की एंट्री यहाँ पे रहेगी। सिंपल सी गाइस यहाँ पे मैंने आप लोग के एग्जांपल के साथ समझा दिया है। अब देखो मन में आपने बैठा लिया कि गाइस अपसाइड में ऐसे कुछ कैंडल बने, ब्रेकआउट के साथ क्लोजिंग कैंडल बनेगी तो मैं ब्रेकआउट ट्रेड लूंगा, मेरा यहाँ पे यहाँ पे टारगेट ये रहेगा, और डाउन साइड के लिए अगर ब्रेकडाउन मिलता है तो मेरा टारगेट ये रहेगा। तो आपने ये अपना गाइस यहाँ पे ट्रेड प्लान बना लिया है। अभी मार्केट क्या करेगा गाइस यहाँ पे ऐसे कुछ अगर गाइस यहाँ पे ब्रेकडाउन कैंडल अगर देखो आती है, ऐसे कुछ कैंडल बनाने लग जाता है तो क्या होता है कि मार्केट यहाँ से स्टार्ट होने गाइस यहाँ पे ऐसे बनाते हुए बनाते हुए नीचे जाता है। तो मार्केट में गाइस Beginners क्या करते हैं पता है गाइस आप लोग को क्या पता करते हैं, ऐसे रनिंग कैंडल में गाइस यहाँ पे running most of the guys यहाँ पे लिख के बताता हूँ गाइस यहाँ पे क्या आपने ये मिस्टेक करी है, आप लोग मुझे बता सकते हो। अब देखो अगर ये कैंडल बन रही है, ये ऐसे बनते बनते अगर नीचे आ रही है तो गाइस यहाँ पे ऐसे रनिंग कैंडल में ही वो लोग एंट्री कर लेते हैं। क्यों एंट्री कर लेते हैं, मेरा ट्रेड छूट ना जाए, मुझे अच्छा एक यहाँ पे ट्रेड दिख रहा है, अगर यहाँ पे ये ये एरिया मार्केट ब्रेकडाउन देता है तो बहुत अच्छा फॉल आ सकता है। बट उन लोग को ये नहीं पता होता कि गाइस यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे भी मैं एग्जांपल के साथ समझा रहा हूँ, ये कैंडल देखो, ये जो रेड कैंडल है यहाँ तक आई थी, ये कैंडल यहाँ तक आई थी, ऐसे बनी थी, बट यहाँ पे इसकी क्लोजिंग जाके ऊपर जाके, तो नो डाउट अगर मार्केट देखो मैं एग्जाम्पल के साथ समझा रहा हूँ, अगर मार्केट ऐसे भी ऐसे कैंडल बना रहा है तो फिर भी गाइस आप लोगों को क्लोजिंग ऐसे ऊपर जाके दे दे सकता है। और उसकी गाइस यहाँ पे वीक ऐसे कुछ अगर आप लोग देखो ऐसे कुछ वीक बनाता है, इसको गाइस हैमर बोलते हैं।
सिंपल सी बात है। तो रनिंग कैंडल में मेरा फोमो के चक्कर में कभी भी ट्रेड लेना नहीं है कि मार्केट में मेरा ट्रेड चले जाएगा, मेरा ये ट्रेड चले जाएगा, मेरा ये प्रॉफिट चले जाएगा। तो इसकी यहाँ पे ये गलती, सबसे पहली गलती ये तो कभी चलना नहीं है कि गाइस यहाँ पे रनिंग कैंडल में कभी भी ट्रेड लेना ही नहीं है। जब गाइस यहाँ पे देखो मार्केट की ऐसे गाइस यहाँ पे अगर यही कैंडल क्लोजिंग आ जाती है, ऐसे गाइस यहाँ पे ऐसे क्लोजिंग आ जाती है, सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे क्लोजिंग आ जाती है तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो, ये रहेगा परफेक्ट ट्रेड। आपने यहाँ पे सोचा है कि मेरा 10-20 पॉइंट्स का यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस है और बड़ा बहुत बड़ा एक टारगेट है, तो ये रहेगा एक परफेक्ट ट्रेड, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सी बात है। दूसरी चीज आप लोग कहाँ पे गलती कर सकते हो फोमो के चक्कर में, अगर यही कैंडल ये बहुत बड़ी कैंडल बन गई, आपने क्या सोचा था कि गाइस यहाँ पे 10 या 20 पॉइंट का मैं लॉस लूंगा और यहाँ पे बहुत अच्छा 50 या 60 पॉइंट का मैं टारगेट होऊंगा, तो गाइस नो डाउट ये अच्छा एक one is to two, one is to three के लिए आप जा सकते हो, तो ये परफेक्ट सेटअप रहेगा। बट अगर मान लो तो कि गाइस यहाँ पे ब्रेकडाउन बहुत बड़ी कैंडल ने ले गया, तो क्या करते हैं गाइस यहाँ पे Beginners क्या कर सकते हैं गाइस, यहाँ पे आप लोग भी कर सकते हो, बट ये मिस्टेक नहीं करना है। तो यहाँ पे आप लोग का स्टॉप लॉस भी बन गया, बहुत बड़ी कैंडल बनी। आप अगर देखो एक छोटी कैंडल बनी तो आप लोग एंट्री कर सकते हो, बट अगर ये ऐसी बड़ी कैंडल बनी आप लोग का ये 10-20 पॉइंट का स्टॉप लॉस क्या हो गया, 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस हो गया और 50 पॉइंट का टारगेट है। तो गाइस नो डाउट 1:1 के लिए कभी ये ट्रेड करना नहीं है। बट यहाँ पे Beginners क्या करते हैं पता है गाइस, यहाँ पे यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं, उन लोग को पता है कि मेरा टारगेट चलने वाला है, यहाँ तक मैं गैप गैप फील कर सकता है मार्केट। नो डाउट अगर यहाँ से मार्केट आप लोग का टारगेट हिट हिट होगा तो नो डाउट अगर यहाँ पे 10% ये चांसेस होते हैं कि मार्केट आ जाए नीचे फ्लो फ्लो में, बट अगर 90% अगर मार्केट घूम गया, रिटेस्ट के चक्कर में आ गया, तो आप लोग यहाँ से लॉस निकल गए, यहाँ पे बाहर निकल आते हो। तो आप लोग को गाइस यहाँ पे सोचो गाइस यहाँ पे 50 पॉइंट के लिए टारगेट के लिए आप लोग 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले लो, तो ये गाइस यहाँ पे अच्छी बात है क्या? बिल्कुल अच्छी बात नहीं है। तो फोमो के चक्कर में अगर आपने ट्रेड प्लान बना लिया कि गाइस यहाँ पे छोटे लॉस के साथ मैं गाइस यहाँ पे बड़ा प्रॉफिट ले लूंगा, तो ये ट्रेड अगर मिलता है तो ट्रेड लो। फोमो के चक्कर में अगर मुझे यहाँ पे प्रॉफिट चलाना जाए गाइस यहाँ पे मेरा ट्रेड चलाना जाए, ऐसे चक्कर में कभी भी ट्रेड नहीं करना। तो मैंने आप लोग को ब्रेकडाउन वाला सीनारो समझा दिया है, सिंपल अपोजिट टू ब्रेकआउट वाला सीनारो रहेगा, सिंपल सी बात है। वही गाइज आप लोग को सेटअप देखना है गाइज, यहाँ पे मैंने जैसे बताया। अभी अगर कोई गाइज यहाँ पे कैंडलस्टिक पैटर्न देखो गाइज, यहाँ पे मैं समझा रहा हूँ। अभी अगर मान लो कि कोई कैंडलस्टिक पैटर्न ऐसे बनता है, कोई भी कैंडलस्टिक जैसे कि सिमेट्रिकल पैटर्न ऐसे अगर बनता है, आप लोग को पता है कि यहाँ पे अगर ब्रेकआउट कैंडल या तो ब्रेकडाउन कैंडल आ जाते हैं तो आप लोग के ये टारगेट रहते हैं, सिंपल सी बात है। तो गाइज यहाँ पे नो डाउट अगर छोटी कैंडल गाइज यहाँ पे 10-20 पॉइंट का आप लोग के स्टॉप लॉस के साथ अगर आप लोग के 40 या 50 पॉइंट के टारगेट का गाइज यहाँ पे मिल रहा है ट्रेड तो लो, बट यही अगर कैंडल बहुत बड़ी बन गई यहाँ पे तो गाइज आप लोग को फोमो के चक्कर में बिल्कुल एंट्री नहीं करना है। दूसरी चीज, फोमो के चक्कर में यहाँ पे एंट्री नहीं करना, अगर रनिंग कैंडल पहले क्लोजिंग होने देना है, सिंपल सी बात है, कितनी भी बड़ी कैंडल हो या छोटी कैंडल हो क्लोजिंग मिलती है उसके, देखो यहाँ पे अपसाइड से ट्रेंड लाइन रही, डाउन साइड से ट्रेंड आ रही, अगर यहाँ पे क्लोजिंग मिलती है तो आप लोग का सक्सेसफुल ट्रेडर माना जाएगा।
अगर देखो यहाँ तक मार्केट आता है और क्लोजिंग जाके इसी रेंज में जाता है तो आप फंस जाओगे। तो फोमो के चक्कर में मेरा ट्रेड छूट ना जाए, ऐसे एंट्री मत करना। और बड़ा अगर यहाँ पे एंट्री, अगर देखो बड़ी कैंडल बनती है तो ऐसे में भी आप लोग को फोमो के चक्कर में ट्रेड नहीं करना है। अगर बड़ी कैंडल कर, बनती है तो आप लोग को क्या करना है, ऐसा रिटेस्ट आने देना है, फिर जाके आपको गाइस यहाँ पे एंट्री करना है। आप लोग का यहाँ पे टारगेट रहेगा और आप लोग का एसएल यहाँ पे सिंपल जितना छोटा एसएल मिलता है, देखो जैसे ही गाइस यहाँ पे यहाँ पे मिलेगा ब्रेकआउट, यहाँ पे ब्रेकडाउन कैंडल पे आप एंट्री कर सकते हो। बट अगर बड़े कैंडल बनती है तो फोमो के चक्कर में आप लोग एंट्री मत करो। देखो मैंने सारे सिनेरियो बता दिया। होप you guys मेरा ये वीडियो आप लोग को लर्निंग के लिए अच्छा रहेगा। अगर कोई भी डाउट आता है, इसमें कोई भी डाउट है तो आप लोग मुझे बता सकते हो। अपने चैनल पे डेली एनालिसिस आते हैं और आप लोग जो कमेंट में मुझे बताओगे उसी पे ऊपर हम एक डेडिकेटेड लर्निंग वीडियो बनाएंगे। तो गाइज आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को क्या पढ़ना है, कमेंट में बताओ। और इस वीडियो में कोई भी डाउट है तो भी कमेंट में बता सकते हो। And if you are new on this channel please hit the subscribe button. आपने वीडियो को तो लाइक कर ही दिया होगा, इतना अच्छी लर्निंग दिया है। चलो गाइज यहाँ पे मिलते हैं ऐसे लर्निंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.